वेल्कम तो श्टडी चैनल मेरा नाम है मुहम्मत कैसर बीपेसी टियारी थ्री यानि विक्यापन संख्या 22 और 24 प्रकाशित हो चुका है टियारी थ्री जारी हो चुका है दस परवी से फॉर्म भरे जाएंगे यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या डुमेसाइल नित तक बने दियेगा टियारी थ्री का आयलान तो होई गया नोटिफेकेशन भी आ गया परिक्षा को लेकर बताया जारा कि मार्च में एक्जाम हो जाएगा 10 से 23 फरवरी के बीच में आवेदन लिये जाएंगे यहाँ पर जो भरती है वो 1 to 5, 6 to 8, 9, 10 और 11, 12 की है हाला कि अपडेट है न्यूज 18 की तरफ से खबर आई है कि 90,000 के आसपास यह रिक्तियां टोटल होने वाली हैं जिसमें 1 to 5 के 15 से 18,000 के आसपास पद होंगे और अब तक न्यूज 18 ने जो भी खबर दी है वो बिलकुल सही सावित हुआ है चाहे वो विग्यापन को लेकर हो चाहार अभी कितने अलग-अलग पद हैं यह नहीं जानकारी मिली है नाइन टेंथ में 10 से 15,000 पद सबसे अधिक रिक्तियां है प्लस टू यानी 11 12 की सिक्षक भरती में 40,000 वेकेंसी संभव है टोटल पदों की संख्या 90,000 के आसपास जाने वाली है यह खबर पक्की है कि ड यारी 1 और यारी 2 में भी डोमेसाइल निती नहीं था लेकिन एक बड़ा फैसला बिहार सरकार दोबारा लिया गया है उसके बारे में हम लोग समझते हैं इसके वज़े से अधर स्टेट के जो मौकें हैं वो काफी कम हो जाएंगे और जो नौकरी है वो मैक्सिमम बिहार के छात्रों को मिले ही हर राज सरकार अपने राज के बारे में सुचती है तो ये कहीं से भी गलत फैसला नहीं है बिहार सरकार भी चाथी है कि उनके राज के जहात्रों को अ 76 नौकरी मिरे तो देखे दोस्तों यहाँ पर लेटेस जनकारी किया निकल कर आई है कि तीस्रे परसेंट का रक्षर था 40% सीट यूर को मिलती थी और उस पर अधर इस्टेट वाले चाथ भी फाइट करते थे लेकिन जातिकत जनगर्णा के बाद जो आरक्षर था उसे 60 से बढ़ा कर 75% कर दिया गया और यह जो नया आरक्षर कानून था वो तीसरे चरण में लागू होगा हर केटिगरी में 50% सीट आप बिहार में महिलाओं के लिए र리जव होती हैं 125 और इसमें भी 12-12% महिलाओं के लिए सीट रिजव हो जाएंगे जिसमें बिहार की सामानवर की महिलाओं और अधरिश्टेट की सभी महिलाओं उचिट सीटोंपर पहले 20% सीटों पर यह और इसमें भी ये नहीं है कि इस पर सिर्फ और सिर्फ सामान वर के चात्र फाइट करेंगे रिजर वेशन का मतलब यह होता है कि 75% तो फिक्स है सीट हैं जिस पर बियार के चात्रों को नौकरी मिलेगी जो बची हुई 25% सीट हैं जिसमें 12.5% महिलाओं का रक्षड है उसमें बियार की सामान वर की महिला अदर स्टेट की सभी महिला फाइट करेंगी लेकिन यदि बियार की कोई महिला भैरती है रिजर्फ कैंडिडेट की वो यदि यू आर फिमेल वाला कट आफ पार करती है तो वो अबर लैप करके आ जाएगी यू आर फिमेल वाली सीट पर तो र साड़े बाराए परसेंट महिलाओं नवर्ट के पूरुश अभ्यर, अधर इस्टीट के सभी पूरुश अभ्यर थी, साथी साथ बिहार के जितने भी अभ्यरती हैं, किसी भी कैटिगरीह के हूँ, यदि उनका जो मेरिट है वो यूर मेल की मेरिट से जादा है तो वो अपनी सीट छोड़कर यहाँ पर आ जाएंगे तो सोच सकते हैं कि competition यूर सीट पर काफी तगड़ा होगा इसपेसली पूरुशों के लिए महिलाओं का तो चलिए फिर भी साड़े बारे परसंट का जो अरक्षड है उसमें सिर्फ महिलाएं ही रहेंगी तो यह पूरा सेनारियो है और नब्बे हजार तो टोटल सीट हैं यदि आप अपने वैकेंसी को देखिए जिसे प्राइमरी में मान लेते हैं मैक्सिमुम अठारे हजार सीटों पर भरती यह आ जा रही है 18,000 का सिर्फ 12.5% यूर मेल को सीट मिलेगा जिस पर वो फाइट कर सकते हैं मैं यह नहीं कि रहा हूँ कि यूर मेल के रही वो सीट हैं साड़े बारे पर्संट ऐसा नहीं है आप साड़े बारे परसंट को फाइट करेंगे उस पर अन्य अभ्भयती बिहार के बि मैं किसी को Demotivate नहीं कर रहा हूं लेकिन सच्चाई को बयान कर रहा हूं आप यह मां सोचे कि 90,000,001,001,001,001,001,001 तो अराम से नौकरी मिल जाएगी पिछली बार 70,80,000,002,001,001,002,001,001,001,001,001,001,001,001,002,001,002,002 नहीं नहीं लग पाई पिछली बार भी को मदद करेगा यह कुछ मात्पुजन काई निकल कर आई है बिहार शुक्षक भरती फेस 3 से वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें थैंक्स फॉर वाचिंग